हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टडी 5.6 में। आज हम आप सभी लोगों को जोड़ घटाव में चिन्ह लगाना सिखाएंगे। बहुत ही आसान तरीके से आपको बताएंगे, आपको समझ में भी आ जाएगा। जैसे देखिए पहला सवाल है प्लस टू, फिर इसके बाद प्लस है, फिर इसके बाद यहाँ पर क्या प्लस थ्री लिखा हुआ है। तो ऐसे सवाल कैसे सॉल्व होंगे तो बहुत ही ध्यान से आप लोग समझिएगा, आप सभी लोगों को समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखिए प्लस टू लिखा हुआ है तो प्लस टू को आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, क्या दो आप लिख सकते हैं। अगर दो के सामने कोई भी चिन्ह नहीं लगा हुआ है तो समझ लीजिए उसके सामने प्लस का चिन्ह लगा रहता है। अब इसके बाद यहाँ पर प्लस का चिन्ह है और यहाँ पर भी क्या है प्लस का चिन्ह है। ये जो कोष्ठक लगा है इसी को हमको क्या हटाना है। अब यहाँ पर देखिए प्लस दो था तो इसको मैंने हटा दिया, जो कोष्ठक लगा था दो लिख दिया। अब यहाँ पर प्लस है और यहाँ इसके अंदर जो है कोष्ठक के अंदर भी क्या प्लस है, तो प्लस और प्लस जब भी मिलते हैं तो हमेशा क्या होता है प्लस होता है। तो यहाँ पर क्या आप प्लस लिख देंगे। इसके बाद कोष्ठक हटा दीजिएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा। तो दो धन तीन कितना होता है, यानी टू प्लस थ्री कितना होता है फाइव होता है। कितना फाइव। यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ आपको ज़रूर समझ में आया होगा। एक बार चिन्ह कैसे बदलते हैं उन्हीं को आप अगर सीख लेंगे तो कभी भी आपकी सवाल गलत नहीं होगी। यहाँ पर देखिए प्लस थ्री लिखा हुआ है कोष्ठक में, फिर यहाँ पर प्लस का चिन्ह है, फिर इसके बाद कोष्ठक के अंदर यानी ब्रैकेट के अंदर माइनस वन लिखा हुआ है। तो सबसे पहले आपको क्या चीज़ इसमें दूर करना पड़ता है, यहाँ का चीज़ जो यहाँ पर प्लस है और यहाँ पर कोष्ठक में जो चिन्ह रहता है उन्हीं को पहले दूर किया जाता है। कैसे देखिए यही चीज़ इसमें थोड़ी दिक्कत होती है। प्लस थ्री लिखा हुआ है तो प्लस थ्री को आप क्या इस तरह से भी लिख सकते हैं, थ्री लिख सकते हैं। यहाँ का काम हो गया। इसके बाद यहाँ पर प्लस है और ब्रैकेट के अंदर क्या है माइनस है, तो प्लस और माइनस क्या होता है माइनस होता है। प्लस और माइनस क्या होगा माइनस होगा, तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देंगे। फिर इसके बाद यहाँ पर क्या एक लिखा हुआ है तो यहाँ पर क्या लिख देंगे आप एक लिख देंगे। आशा करता हूँ आप मेरी बात को जरूर समझ पाए होंगे। अब आप क्या करेंगे थ्री माइनस वन करेंगे, आपका कितना आ जाएगा तीन में से जब एक घटाएंगे कितना आ जाएगा आपका दो आ जाएगा। कितना दो। अब यहाँ पर देखिए दो तो आ गया, तो यहाँ पर किसका चिन्ह लगता है, जब भी देखिए जिस चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होती है उसी का चिन्ह लगता है। तो तीन के सामने प्लस लिखा हुआ था यहाँ पर देखिए, लेकिन अगर नहीं लिखा हुआ है तब पर भी आपको माना जाता है। तो प्लस तीन क्या है बड़ी है माइनस से, तो यहाँ पर किसका चिन्ह लगता है प्लस का। तो चाहे आप प्लस दो लिखिए चाहे दो लिखिए, दोनों एक ही बात होगी। आशा करता हूँ ये भी आपको समझ में आया होगा। तीसरा सवाल देखिए, स्टेप टू स्टेप वाइज आपको समझाता रहा समझाता जा रहा हूँ, आप सभी लोगों को समझ में आ जाएगा। हर एक प्रकार के सवाल हैं, आपको हर एक प्रकार के सवाल देखने को भी मिलेंगे। माइनस फोर, फिर इसके बाद प्लस का चिन्ह है, फिर यहाँ पर माइनस टू लिखा हुआ है। आप क्या करेंगे माइनस फोर को आप यहाँ पर ब्रैकेट हटा देंगे तो यहाँ पर माइनस फोर लिख देंगे। आशा करता हूँ आप मेरी बात को ज़रूर समझ पाए होंगे। फिर यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर माइनस है, तो प्लस और माइनस मिलकर क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगाएंगे। यहाँ पर दो लिखा हुआ है तो दो को उसी तरह उतार लेंगे। आशा करता हूँ आप मेरी बात को समझ पाए होंगे।
फिर इसके बाद यहाँ पर देखिए माइनस फोर और माइनस टू लिखा हुआ है, तो माइनस और माइनस हमेशा मिलते हैं तो क्या होता है, प्लस होता है, यानी हमें जोड़ना है। तो माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो चार दो क्या होगा, छः हो जाएगा, जुड़ जाएगा। चार धन दो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब बात आती है यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, क्या यहाँ पर हम प्लस छः लिख दें? नहीं, जिस चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होती है उसी का चिन्ह लगता है। यहाँ पर देखिए माइनस के सामने फोर लिखा हुआ है और यहाँ पर माइनस के सामने टू लिखा हुआ है, तो कौन बड़ा है, चार बड़ा है। तो माइनस के सामने चार लिखा हुआ है तो चार के सामने यही माइनस वाला चिन्ह लग जाएगा। आशा करता हूँ आपको मेरी बात समझ में आई होगी। ये देखिए एक तरीका है समझाने का, एक बार अगर आप समझ लेंगे तो आपको कभी भी प्लस माइनस का चिन्ह लगाने में गलती नहीं होगी। चौथा सवाल है देखिए माइनस थ्री लिखा हुआ है, फिर इसके बाद प्लस है, फिर इसके बाद माइनस वन है। तो माइनस थ्री लिखा हुआ है तो इसे उसी तरह लिख देंगे माइनस थ्री, प्लस और माइनस मिलकर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो माइनस लिखेंगे। फिर इसके बाद एक लिखा हुआ है तो एक लिखेंगे। अब यहाँ पर देखिए माइनस और माइनस मिलकर क्या होगा, प्लस होगा, तो तीन एक कितना हो जाएगा आपका, चार हो जाएगा, तो चार यहाँ पर आसानी से लिख देंगे। यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, जिस चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होती है उसी का चिन्ह लगता है। तो यहाँ पर माइनस सामने देखिए थ्री लिखा हुआ है तो थ्री के सामने माइनस है तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लग जाएगा। आशा करता हूँ आप मेरी बात को समझ पाए होंगे। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, देखिए यहाँ पर प्रश्न पांचवा है, प्लस फोर, इसके बाद माइनस है, इसके बाद प्लस सिक्स लिखा हुआ है। तो आप प्लस फोर लिखा हुआ तो इसे आप फोर लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर माइनस का चिन्ह है, यहाँ पर प्लस का चिन्ह है, तो माइनस और प्लस क्या होगा, माइनस होगा। और यहाँ पर देखिए सिक्स लिखा हुआ है तो सिक्स को यहाँ पर उतार लेंगे। अब आप क्या करेंगे, फोर माइनस सिक्स को हल कर लेंगे। तो फोर माइनस सिक्स क्या होगा, छः में से चार को आपको घटाना होगा। तो जब छः में से चार आप घटाएंगे कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, जिस भी चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होगी उसी का चिन्ह लगेगा। तो यहाँ पर सिक्स के सामने क्या है, माइनस का चिन्ह लगेगा, तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देंगे। आशा करता हूँ आप मेरा यह तरीका जरूर समझ में आ रहा होगा। ये देखिए मैं पूरा आपको एक बार बता चुका हूँ वीडियो में किस तरह से चिन्ह लगते हैं, तो उसे आप अगर देख लेंगे तो आपको और ही सुविधा होगी। वैसे यहाँ पर भी आपको समझ में आ जाना चाहिए। छठवां प्रश्न है, देखिए प्लस नाइन है, इसके बाद माइनस का चिन्ह है, ब्रैकेट में माइनस आठ लिखा हुआ है। तो प्लस नाइन को आप क्या लिख सकते हैं, नाइन लिख सकते हैं। माइनस और माइनस क्या होता है आपका, प्लस होता है। माइनस और माइनस मिलकर क्या होगा, प्लस होगा, तो प्लस का चिन्ह लगाएंगे। यहाँ पर आठ लिखा हुआ है तो आठ लिख देंगे। नौ आठ कितना होता है आपका, सत्रह होता है। नौ और आठ को जोड़ेंगे कितना होगा, सत्रह होगा। तो यहाँ पर देखिए चिन्ह लगाने की कोई आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि ये भी प्लस में ये भी प्लस में है, तो ऑटोमेटिक ये भी प्लस में ही होगा। आशा करता हूँ आप ये चीज़ जरूर समझ पाए होंगे। तो नौ आठ कितना हो जाएगा, सत्रह, यही आपका आंसर हो जाएगा। प्रश्न सातवां है, देखिए बहुत बेहतरीन प्रश्न है। माइनस पाँच है, फिर इसके बाद माइनस है, फिर ब्रैकेट में माइनस सात लिखा हुआ है। तो माइनस पाँच को आप क्या लिख सकते हैं, माइनस पाँच है तो इसे माइनस पाँच लिख देंगे, ब्रैकेट हट जाएगा। माइनस माइनस मिलकर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ये ब्रैकेट हटाने के लिए है। माइनस माइनस मिलकर क्या होगा, प्लस होगा, यानी इसका इसमें इंटू होगा। अगर माइनस माइनस क्या होगा, प्लस होगा। फिर इसके बाद यहाँ पर सात लिखा हुआ है तो सात लिख लेंगे।
अब आप यहाँ पर देखिए माइनस पाँच है, यहाँ पर प्लस सात है, तो माइनस और प्लस क्या होगा, माइनस होगा, यानी घटेगा। तो सात में से पाँच आप घटाएंगे कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब यहाँ पर चिन्ह किसका लगेगा, जिस भी चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होगी उसी का चिन्ह लग जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, प्लस दो होगा। तो चाहे आप प्लस दो लिखिए चाहे इसी तरह लिख दीजिए, आपका आंसर सही माना जाएगा। आठवां प्रश्न है, देखिए माइनस दो है, फिर इसके बाद माइनस का चिन्ह है, यहाँ पर प्लस सिक्स लिखा हुआ है, तो माइनस दो है, इसे यहाँ पर माइनस दो लिख दें, ब्रैकेट हटा दीजिएगा। माइनस और प्लस क्या होगा, माइनस होगा, यहाँ पर सिक्स लिखा हुआ है तो सिक्स लिख दीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए फिर से आप देखिए माइनस और माइनस मिलकर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो छः और दो को आपको जोड़ना है तो छः और दो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, दोनों माइनस में है तो एक चिन्ह आप लगा दीजिए। वैसे देखिए जिस चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी है उसी का चिन्ह लगता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ मेरे द्वारा बताया गया तरीका आपको जरूर समझ में आया होगा। तो इसी प्रकार की मदद वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।